नमस्कार, राम राम, किया मौज में हो, आनंद में हो। तो आज जो टाइम यहाँ ये टाइम पर अपन डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि ये टाइम ऐसा है जिस समय ना तो आपको जो है बहुत सारी जो वैकेंसी दिख रही, ना आपको बहुत सारी एग्जाम डेट दिख रही, ना ही बहुत सारे लोगों में जो है वो motivation है। और ये टाइम ऐसा है, इस टाइम में हमें उन सारी बातों पे आज चर्चा करनी होगी जो एक विद्यार्थी के लिए सरकारी नौकरी लगने के लिए जो है वो बहुत जरूरी है। हमें उन आदतों के बारे में बात करनी पड़ेगी। दस आदत मैं आज आप लोगों को बता के जाऊंगा। अगर आप लोग ये दस आदत छोड़ दो और इनमें से आधी भी अगर छोड़ दो तो नौकरी जो है वो आप पक्का लगोगे। जब आप किसी सफल आदमी को पूछते हो तो वो कहता है कि नौकरी लगना सरल है, और जब आप असफल आदमी को पूछते हो तो वो लोग वो कहता है कि सरकारी नौकरी लगना तो बहुत मुश्किल काम है। तो आज हम उन सारी बातों पर चर्चा करेंगे कि एक विद्यार्थी को किस तरीके से मेहनत करनी चाहिए, कौन सी असहायक आदतों को छोड़ देना चाहिए जो आदतें उसकी सफलता के बीच में बार बार बाधा बनती है। एक सामान्य विद्यार्थी जो ग्रामीण पृष्ठभूमि से निकले, चाहे शहरी मध्यम वर्ग का बालक हो, बालिका हो, जो इस आज के प्रतिस्पर्धी युग के अंदर नौकरी लगना चाहते हैं, तो इन सारी बातों को अपने संज्ञान में जरूर रखें। आज हम बात करेंगे नए और पुराने विद्यार्थी दोनों के लिए चैलेंजिंग टाइम है, और चैलेंजिंग टाइम इसलिए है क्योंकि दोस्तों इस समय ना तो बहुत सारी वैकेंसी आप लोगों को दिख रही है, ना तो बहुत सारी वैकेंसी आपको दिख रही है, ना ही आपको जो है वो एग्जाम डेट बहुत सारे विद्यार्थियों के पास है, और ना ही दोस्तों जो है वो बहुत कम लोगों के पास motivation. ये टाइम जो होता है ना, ये टाइम ये आने वाले तीन चार महीने जो है ना, ये तीन चार महीने जो है वो लोग ऐसे ही निकाल देते हैं। लेकिन एक चीज याद रख लेना, शांति काल में की भी मेहनत ही एग्जाम टाइम में काम आती है। लेकिन लोग जो है वो बस उस समय अरे अबार तो भर्ती को नहीं, अबार तो जो एग्जाम की डेट ही को नहीं, अबार तो तीन महीना चुनाव का है, अबार कहीं पढ़ने की जरूरत है, जब वैकेंसी आसे जद ही पढ़ जी बिया काम कौन चले। आजकल लोग ब्याह पहले भी आपकी शेरवानी दो तीन महीना पहले बना ले कि टेलर का टाइम कौन मिला लो, तो थे तो कम कम विद्यार्थी हो, केवल भर्ती आए ही तैयारी करो, आकट लिखेड़ी है। तो आज हम हर चीज के ऊपर बात करेंगे कि लेकिन राजस्थान में आप सबसे पहले ये मान के चलें कि लगभग जो है वो बीस लाख लोग जो है वो एग्जाम की तैयारी करते हैं। बीस लाख अभ्यर्थियों से आपका जो है पाला पड़ने वाला है, चाहे आप कोई भी एग्जाम देवें उसके अंदर वही जो है वो रोटेशन के अंदर विद्यार्थी आपको मिलते रहते हैं। लेकिन यहां मुद्दे की बात यहां है, यहां मुद्दे की बात क्या है, यहां मुद्दे की बात यह है दोस्तों कि आप लोगों को जो है वो मेहनत करते टाइम ये चीज हमेशा ध्यान में रखनी पड़ेगी कि बीस लाख अगर अभ्यर्थी हैं तो वहां पे आपके सामने वैकेंसी कितनी है, आपके सामने वैकेंसी कितनी है, एक से दो लाख। अभी माननीय मुख्यमंत्री साहब ने, हमारी नई सरकार ने कहा कि सत्तर हजार भर्तियां निकालेंगे, और जो है वो, और अगर हम लोग देखें तो जनरली अगर एक सामान्य वर्ष हो तो हम टारगेट करते हैं कि भी इतनी भर्तियां जो है वो सरकार जनरली कहती है। बीस लाख में से एक लाख, दो लाख, चलो सरकार वैकेंसी और भी बढ़ा देती है तो बीस लाख वैकेंसी तो आने से रही कि बीस लाख तैयारी करे सारे की सारी नौकरी लग जाए, तो बीस लाख लोग तैयारी करें, उनमें से हमें एक लाख दो लोग दो लाख वाली लोगों की श्रेणी में आना है, जिसके अंदर कई भर्तियों के अंदर नौ सौ वैकेंसी भी आती है, आठ सौ भी आती है, तीन सौ भी आती है, कई शिक्षक भर्तियों में तीस हजार भर्तियां भी आती है। तो भर्तियों का जो है वो अलग अलग वैकेंसियों में अलग अलग जो है वो दोस्तों पद होते हैं। लेकिन हम लोग यहां बात करें तो आपके यहां आप जब एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप इन बीस लाख में से जो है इस पूरे भीड़ के हिस्से में से जो है वो सफल व्यक्तियों के जो है वो ग्रुप जो है उसमें अगर आप जाना चाहते हैं तो आपकी एक रणनीति होनी चाहिए, उसके साथ साथ आपकी जो है वो आदत होनी चाहिए, आपके अंदर मेहनत होना चाहिए, जुनून होनी चाहिए, कंटेंट होना चाहिए दोस्तों, और आपकी एक स्मार्ट अप्रोच होनी चाहिए। क्योंकि जब भी आप किसी सफल विद्यार्थी से पूछोगे तो वो बोलेगा, सफल विद्यार्थी बोलेगा कि सरकारी नौकरी लगना तो बहुत ही आसान काम है। लेकिन जब आप एक असफल विद्यार्थी से पूछोगे तो असफल विद्यार्थी बोलेगा कि सरकारी नौकरी लगना तो सबसे मुश्किल काम है। जब नया विद्यार्थी जाए तो जाए काम, वो जीवन में दो ही प्रकार के लोगों से मिलता है, या तो उसके गांव के अंदर जो है वो जब भी जागरण लगे, डीजे बजे, उसे लगे कि भाई इस भाई का सिलेक्शन हुआ है, आरएस में हुआ है, शिक्षक भर्ती में हुआ है, पटवार में हुआ है, वीडियो में हुआ है, तो जब भी तो या तो वो सफल से पूछेगा तो सफल तो यही बोलेगा कि भाई निरंतरता से तैयारी करो, सिलेबस के अनुसार पढ़ो, ठीक है। और असफल व्यक्ति जो है वो बोलेगा भाई नौकरी लगना मुश्किल काम है। लेकिन असफल व्यक्ति आपको ये जरूर बता सकता है कि असफलता के कारण क्या रहे हैं, असफलता के कारण क्या रहे और उसने जो ठोकरें खाई, उसने जो गलतियां की, उसने जो आदतें नहीं छोड़ी, वो आदतें हमें छोड़नी होगी। और आज हम उन सभी दस बातों के ऊपर जो है वो चर्चा करेंगे, ठीक है, और सारी बातों पे हम लोग जो है वो आज चर्चा करेंगे। तो तैयार हो तुम लोग? मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, मैं लूंगा तुम्हारे पांच से दस मिनट, लेकिन मेरा उद्देश्य बस इतना सा है कि तुम्हें यह पता चल जाए कि अगर तैयारी कर रहे हो, तैयारी की एक सही रणनीति क्या हो, आपको किन किन चीजों से बचना होगा, आपका सिलेबस का पैटर्न, एग्जाम का पैटर्न, जो बच्चे नए हैं, जो बच्चे ओल्ड स्टूडेंट है। आज जब हम इन भर्तियों के बारे में बात करते हैं तब देखते हैं कि बहुत सारे लोग सालों से नौकरी की तैयारी में लगे हैं, चार साल, पांच साल, सात साल भी नौकरी की तैयारी में लग जाता है, और वो आदमी भी तैयारी कर रहा है और एक नया युवा आता है और नया युवा आके साल दो साल में आपके सामने आया और दमदार तैयारी करी, धुआंधार तैयारी करी और उसके बाद में जो है वो नौकरी लेके निकल गया। ये क्या है? ये किस्मत नहीं है, ये मेहनत है। तो सर मेहनत तो कौन कर रहा था? जो पांच साल से तैयारी कर रहा था सर, क्या वो मेहनत नहीं कर रहा था? वो भी मेहनत कर रहा था। तो फिर क्या है? ये टेक्निक है, ये जो है ना स्मार्ट अप्रोच है। कहने में बड़ा सरल लगता है कि स्मार्ट अप्रोच है, लेकिन स्मार्ट अप्रोच के लिए भी अपने आप में बहुत बड़ा जो है वो जटिल काम है स्मार्ट अप्रोच भी, कि आपकी रणनीति क्या हो। हम सारी चीजों पर चर्चा करेंगे और जो है वो दोस्तों जो है वो हम देखेंगे कि हमें किन किन चीजों का जो है वो ध्यान रखना चाहिए। मैं सबसे पहले आप लोगों से चर्चा करूंगा हमारी असहायक आदतें। हमारी कौन सी असहायक आदतें हमारी कौन सी भाई साहब है? हमारी असहायक आदतें। और मैं आज आप लोगों को काउंट करवाऊंगा कि हमारी इन असहायक आदतों को अगर आप लोग छोड़ दो ना तो जीवन की सफलता का सूत्र है ये। पहले तो किसी आदमी को यह भी समझाना पड़ेगा कि असहायक आदत क्या होता है। असहायक आदत का मतलब ऐसी आदतें जो जीवन में आपको सफलता में सहायता नहीं दे रही, जो सफलता में बाधा बन रही है, अगर हम इन्हें छोड़ दें तो हम जरूर जो है वो सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो सर बताओ फिर कौन सी ऐसी आदतें हैं, आज ही छोड़ दें? बताओ कौन कौन तैयार है छोड़ देगा? ये वीडियो 10 मिनट का है, 10 बात बता के जाऊंगा, काम बहुत आएगी। लेकिन जो है वो ये भी प्रण लेके जाना पड़ेगा कि सर आगे आने वाले साल दो साल मेहनत पूरी करेंगे, कमी किसी की प्रकार की नहीं छोड़ेंगे। लेकिन आप हमें बताओ कि 10 आदतें ऐसी कौन सी है। ऐसी 10 आदतों में पहली आदत है, और पहली आदत कौन सी है दोस्तों कि हम हमारी जो है वो सरकारी नौकरी लगने की, हम हमारी सरकारी नौकरी लगने की motivation ही जो है वो दोस्तों, हमारी motivation क्या है इसे ही हम भूल जाते हैं। हम हमारी motivation क्या है इसे ही हम लोग जो है वो भूल जाते हैं। भूलने की आदत, ये आदत बहुत खराब है भाई। तने नौकरी क्यों लागणो है, तने आरएस की तैयारी क्यों करनी है, ये जो भूलने की आदत है ना, इस भूलने की आदत के अंदर जो है वो आपको ये भूलने की आदत जो है वो छोड़नी पड़ेगी। आपको याद करना पड़ेगा। और याद क्या क्या करना पड़ेगा मैं ये आपको बता रहा हूं। क्यों लगना है अभी नौकरी, अपने आप से पूछो, अपने जमीर से पूछो, अपने घर वालों के संघर्ष से पूछो, अपने माँ बाप के संघर्ष से पूछो कि भाई नौकरी क्यों लगना है तुम लोगों को। कोई ना कोई तो सवाल होगा, उसका कोई ना कोई तो जवाब भी होगा भाई। ये तो आपको पता होगा जिस दिन आपने सोचा होगा कि मुझे आरएस की तैयारी करनी है, आईएएस की तैयारी करनी है, शिक्षक भर्ती की तैयारी करनी है, जिस जज्बे के साथ आप तैयारी करने आए तो उस दिन क्या motivation थी, वो motivation क्यों कम हो गई? क्या तुम्हारे घर वालों का जो संघर्ष, जो तुम्हारे लिए उन्होंने इतना जो त्याग किया, वो तुम क्यों भूल गए? पहली आदत जो है अपनी क्या, भूलने की आदत। ये अगर कोई आदमी सुधार कर लेना तो उसको बाहरी motivation की जरूरत नहीं है, उसे किसी भी प्रकार की बाहरी motivation की जरूरत नहीं है, उसे किसी को देखने की जरूरत नहीं है। जिस आदमी को यह पता है कि मुझे अधिकारी क्यों बनना है, मुझे नौकरी क्यों लगना है, मेरे माता पिता ने मेरे लिए कितना त्याग किया, क्या संघर्ष किया, ये अगर औलाद को पता होना तो पहली चीज तो जो है हमें ये याद रखना। उसके बाद में दूसरी चीज अगर हम बात करूं तो दोस्तों दूसरी चीज जो है वो हमारी ऐसा एक आदत क्या है, हम जो है वो टालने की आदत, हम कामों को जो है वो टालते हैं, टालने की आदत, ये बहुत खराब आदत है भाई साहब। क्या गुरु जी बताओ क्या, कई लोग हम आदत हुआ ना कि एग्जाम को फॉर्म को जी जो है एकदम लास्ट डेट न भरसा, टाल बोरा टाल बोरा का बिजली को बिल को लास्ट दिन न भरसा, या ये आदत हुआ है ना। हाँ, ये आदत बहुत खराब है। ये आदत जो है जिस आदमी को लग जाती है उस आदमी के अंदर ना तो कॉन्फिडेंस रहता, ना वो ढंग से तैयारी कर पाता, वो टालता ही रहता है हर काम को, वो हर काम को टालता ही रहता है। बहुत सारे लोगों में ये आदत है, ये आदत छोड़नी पड़ेगी। बहुत सारे लोग हैं नहीं ट्वेल्थ बाद तैयारी करनी चाहिए, ना ना फर्स्ट ईयर में नहीं सेकंड ईयर में कर जा को भी मार्च पढ़ जनवरी फरवरी में कौन पढ़ा। और टालने की आदत इतनी खराब बन जाती है कि कोई अगर आदमी एसआई की तैयारी कर रहा है और अगर कोई आदमी आरएस की तैयारी कर रहा है तो आरएस की तैयारी करने वाला अंग्रेजी सब्जेक्ट को टालना स्टार्ट कर दिया। कई लोगों ने शॉर्ट नोट्स बनाने जो है उसको टालना स्टार्ट कर दिया, लोगों ने रिवीजन करने को टालना स्टार्ट कर दिया। तो हम अगर चीजों को टालना स्टार्ट कर देंगे, जो टालने की आदत है कि इसको तो बाद में कर लेंगे रे यार, कल पढ़ लेंगे, परसों पढ़ लेंगे, आप तो नए साल पढ़ होली बाद में पढ़, क्यों होली में पहले थारी कोई किताब खो जाएगी या दिसंबर में जो है वो किताबा का जो है वो जंग लाग जाएगी, थारे पढ़ने की इच्छा है तो आ टालने की आदत है ना, आ बहुत खराब है, आ बहुत ही खराब है। तो बताओ दो आदत बताई मैं तने। दूसरी हूं आगे मैं अगर तीसरी बात बोलूं तो तीसरी आदत थारी जो है वो दोस्ती गुण से निरंतरता का अभाव। और ये भी आदत आदत बन गई है गुरु जी किया आए किया तो मैं बताऊं, बहुत सारा लोग तैयारी करना है, बहुत सारा लोग तैयारी करना है, लेकिन तैयारी करना वजह तो भी जोश में आवे तैयारी करना, भाई साहब फुल जोश के अंदर जो तैयारी करने आते हैं, लेकिन थोड़े से दिन होते हैं, 10-15 दिन पढ़ते हैं, उसके बाद में जो एक दिन खराब होता है, फिर उससे अगला दिन खराब, फिर उससे अगला 3 दिन खराब, 4 दिन खराब, 5 दिन खराब, मतलब कहीं कहीं तो शायद 15 दिन पढ़ा और 15 दिन खराब। केवल और केवल है आपके सरकारी नौकरी की तैयारी में अगर कोई काम की चीज है तो वह सबसे ज्यादा निरंतरता। जो आदमी कंटिन्यू पढ़ेगा, जो आदमी दमदार तैयारी करेगा सरकारी नौकरी की, उसे हमेशा याद रखना पड़ेगा कि हमें निरंतरता को आदत बनाना है और ये जो निरंतरता का अभाव है इस आदत को छोड़ना है हमें, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं, जोश में आते हैं, आके पढ़ते हैं, 2 महीने पढ़ते हैं, 2.5 महीने पढ़ते हैं, उसके बाद में कोर्स है तुम्हारे पास, कोचिंग ज्वाइन कर रखी है भाई साहब, संसाधन है, किताब है, पन्ने हैं आपके पास, पेन है, फोन है, टेबलेट है, फिर भी नहीं पढ़ा जा रहा, मतलब निरंतरता नहीं है भाई साहब। संसाधनों की कोई कमी नहीं है लेकिन फिर भी नहीं पढ़ रहे, तो समस्या क्या है कि निरंतरता का अभाव है। और ये निरंतरता का अभाव जो है वो एक आदमी को जो है वो motivation को जो है वो कंटिन्यू जो है वो नहीं रह पाती। वो आता है, 2 महीने पढ़ता है, 2.5 महीने पढ़ता है, उसके बाद में बीच में कोई ना कोई एक ऐसी चीज आती है, वो उसके 3-4 दिन खराब होते हैं, 3 से 3 जुड़ के 6 खराब होते हैं, 10 खराब होते हैं, और उसको लगता है कि उसने कुछ ही नहीं पढ़ा। तो चाहे कुछ भी रहो, हर टाइम जो है वो स्टडी मोड में रहो। आप चाहे 5 दिन गांव भी जा रहे हो, लेकिन आ कोनी की तारी निरंतरता छोड़ जाना। आप रोटी खानी छोड़ना कदे कौन छोड़ना ना, आप सदाई खावा। आप बात अलग है कि 1-2 दिन कोई व्रत करे तो अलग बात है। तो आपा जीवन में डेली सोवा भी हाँ तो डेली पढ़ कौन सकोगे थे। जब नौकरी लागणो है आपने कौन और विकल्प जो है वो सब मेन चीज आई है कि अपन नौकरी लागणो है तो आपा के जो है वो पढ़ भी कौन सका भाई। ते डेली रोटी खाओ, डेली सो भी है, नींद भी आओ, तो डेली आंख क्यों कौन देखी जाए। जब थारे सामने थारे जो है वो सामने सौ बड़ो जो है वो एक है, अगर थारो निर्णय है, सौ बड़ो टारगेट है, अगर नौकरी है तो निरंतरता का अभाव है जो है वो दोस्तों हमें खत्म करना है, ठीक है, निरंतरता होनी चाहिए। अगली बात कर रहा हूं मैं, उसके बाद में हम बात करते हैं और अगली बात क्या है, किसी एक विषय से भागना। अगली समस्या क्या है, किसी एक विषय से भागना, किसी एक विषय से भागना। बहुत सारे लोग जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, किसी एक विषय से भागना और बचपन से लेकर नौकरी की तैयारी तक भागते रहना, भागते रहना, और वो विषय पीछे भागते रहना, वो विषय पीछे भागते रहना। बचपन से बहुत सारे हिंदी माध्यम के विद्यार्थी अंग्रेजी से भाग रहे हैं, लेकिन जब आप कंपटीशन में आते हो दसवीं बारहवीं में, तो चलो हम लोग पास हो गए, कॉलेज में पास हो गए, कंपटीशन में आने के बाद में एक एक नंबर इंपॉर्टेंट होता है, एक एक नंबर इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन हमारी जो गलती, हमारी जो गलती है वो क्या है, जो है वो दोस्तों किसी एक विषय से जो है वो भागना, चाहे वो अंग्रेजी हो चाहे वो गणित हो, हम उनसे भागते रहते हैं, भागते रहते हैं, लेकिन वो कभी पीछा नहीं छोड़ता। हमें भागना नहीं है, हमें उस विषय के अंदर जो है वो औसत से अच्छा होना है। हम दसवीं पास करके आए हैं, बारहवीं पास करके आए हैं, कॉलेज भी पास किया है, हमने गणित में भी पास किया, हमने अंग्रेजी भी पढ़ी, एक्टिव पैसिव भी पढ़े, डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी पढ़ी, साइंस भी पढ़ी है, दसवीं तक तो पढ़ी है ना। तो फिर किस हद तक आप भागते रहोगे? अगर आप भागते रहोगे ना, अगर शरीर पूरा सशक्त होगा ना तभी वो दौड़ पाएगा। तो अगर आप लोगों के सारे सब्जेक्ट तैयार होंगे ना तभी आप औसत से अच्छा प्रदर्शन करेंगे और नौकरी प्राप्त कर पाएंगे, तभी आप नौकरी प्राप्त कर पाएंगे। इसलिए मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं कि आप सब्जेक्टों से भागो मत, किसी एक विषय से भागने की इस आदत को छोड़ दो। कमेंट सेक्शन में जरूर बता के जाना कि तुम कौन से विषय से भाग रहे थे। बहुत सारे लोग पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, आनंद आता रहता है, लेकिन एक विषय दो विषय को छोड़ देते हैं। ये सबसे बड़ी समस्या। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, किसी एक विषय या दो विषय में ज्यादा मन लगा लेना। किसी एक विषय या दो विषय में, किसी एक किसी एक विषय में या दो विषय में, किसी एक या दो विषय में ज्यादा मन लगा लेना, ज्यादा मन लगा लेना, विषय में ज्यादा मन लगा लेना, और इतना ज्यादा मन लगा लेना कि और सारी चीजों को गौण कर देना। होता है ना कभी कभी जीवन में भी होता है कि हम किसी चीज के पीछे इतने जो है वो बेइंतहा तरीके से पड़ जाते हैं कि हमें सब कुछ लगता है कि यही जीवन है, यही संसार है। फिर जब पता चलता है तो वास्तविकता पता चलती है कि जीवन के अंदर हर आदमी की महत्वपूर्णता है। माँ माँ की जगह जरूरी, बाप बाप की जगह जरूरी, लुगाई लुगाई की जगह जरूरी, ठीक है, भाई भाई की जगह जरूरी, भाण भाण की जगह जरूरी, और भगवान भगवान की जगह जरूरी। तो केवल एक ही जगह बहुत सारा लोग जो है वो ध्यान कौन देवे, बे सोचे कि सो क्यों है, जो को वही है, टाबर टाबर की जगह जरूरी, भाई भी जरूरी है, सब जरूरी है ना जीवन में। तो उसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं, हमें इंटरेस्ट आने लगता है। और इंटरेस्ट जैसे कैसे आने लगा, इंटरेस्ट आने लगा, अरे वाह हिस्ट्री बहुत बढ़िया लग रही है भाई, कई टाबरान ज्योग्राफी बहुत बढ़िया लगा है, सुबह किताब ले बेटा हिस्ट्री, शाम को किताब ले बेटा हिस्ट्री, शाम को किताब ले बेटा ज्योग्राफी, कोई पॉलिटी चौकी लगे लग जा पॉलिटी पॉलिटी, कया हिंदी चौकी लगे हिंदी हिंदी पढ़ा अंग्रेजी का देखा ही कोनी, तो फिर क्या करा थारो टाइम खराब करो सब्जेक्ट। जब सब्जेक्ट से क्वेश्चन उतने ही आने हैं तो सब्जेक्ट को उतनी ही महत्वपूर्णता देवें भाई, बराबर पढ़े। Subject management, time management, topic management है। और नंबर मैनेजमेंट अगर देखना है ना तो आपको समझना पड़ेगा कि सब्जेक्टों से दूर नहीं भागना, लेकिन केवल एक सब्जेक्ट में तल्लीन भी नहीं रहना कि उसी में लगे रहो, ये भी सबसे बड़ी गलती हो सकती है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो आगे हम बात करते हैं, एक कुछ स्टूडेंट की एक सबसे खराब आदत होती है, बिना टेस्ट दिए, बिना टेस्ट दिए, बिना टेस्ट दिए केवल पढ़ते रहना, बिना टेस्ट दिए केवल पढ़ते रहना, केवल पढ़ते रहना, टेस्ट से जी चुराना। भाई जगत कद्दे जार मैच खेलनो ही है तो सदा ही बॉलिंग बैटिंग ही करो या मैच वाले मोड में भी कदे आओ, मैच तो खेलना पड़ेगा, टेस्ट तो देना पड़ेगा। अगर आपने, बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि बिना टेस्ट दिए केवल पढ़ते रहते हैं, केवल पढ़ते रहते हैं, केवल पढ़ते रहते हैं, बहुत गलत आदत है। जब भाई पढ़ लिया तो इस सब्जेक्ट का, इस टॉपिक का टेस्ट दो, पुराने साल के प्रश्न देखो, विभिन्न प्रकार के प्रश्न देखो, आंसर राइटिंग करो, आप मेंस की भी तैयारी बेहतर तरीके से करो, तब करोगे तभी तो पार पड़ेगी। लेकिन बहुत सारे लोग जो है वो बिना टेस्ट दिए केवल पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, वो उस चीज से डरते हैं, वो उस चीज से डरते हैं कि ना ना काल ना कम नंबर आ जाला। अरे तो कम नंबर आ जाला तो कोई दूसरे का सामने बेइज्जती हुए कि क्या है सर कही आवे कम नंबर, तेरा कम नंबर आवेगा, बाद में आप अभी को एनालिसिस करांगा जना ही तो पतो चलेगो कि कमी खटे। बहुत सारे लोगों को जब मैं देखता हूं तो वो रिवीजन मोड में केवल रिवीजन करते रहते हैं, रिवीजन करते रहते हैं, रिवीजन करते रहते हैं, पर टेस्ट से भागते हैं। ये टालने की प्रवृत्ति को मैं आगे एक्सप्लेन कर रहा हूं, ये टालने की प्रवृत्ति को ही जो है वो मैं आगे जो है वो दोस्तों जो है वो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं। और एक जो है सबसे बड़ी समस्या वो क्या, मेरी तो तैयारी पूरी कोनी, मेरी तो तैयारी पूरी कोनी, मेरी तो तैयारी पूरी कोनी। ये जो सबसे बड़ी समस्या है ये भी बहुत खराब। मैंने मेरे स्टूडेंट जीवन में ऐसे लोगों को देखा है जिनकी तैयारी आप अगर टॉपर से पूछ लेंगे, रैंक वन से पूछ लेंगे, वो भी बोलेगा कि भाई तैयारी तो कदे ही पूरी कोनी हुए। लेकिन बहुत सारा लोग मैं यहाँ कला भी देखे स्टूडेंट जीवन में जगह केवल पेपरों ही वास्ते भागे, इस साल को नहीं अगली साल दिया। अरे भाई साल में तीन तीन साल चार चार साल तो वैकेंसी आवे थे, अगर तैयारी पूरी करी मतलब जासे योजना तो बाद में वही कोनी। दुल्लो भी सोचा है कि ब्याह पहले एकदम फिट हो जाऊं, तो के वो फिट को नहीं हो जाए के बाद में ब्याह कौन करे, करे है ना ब्याह हुए, तो तैयारी कदे ही पूरी कोनी हुए। अरे भाई जो ब्याह मंड रहे है, जो बनड़ो बनड़ो है, भी आदमी फिट कोई नहीं होया जा रहा, वो भी दो चार इंच को स्कोप लेर चले कि भाई तू तो ढीला ही सील दियो जे केटा मैं प्रयास तो कर दो महीना, लेकिन फिर भी अगर फिट ना हो तो भी ब्याह तो करी छा। तो भाई बात है, तैयारी पूरी होएगी तब होएगी। क्या हम लोग जो भागते रहेंगे? क्या हम लोग तैयारी पूरी न होने का बहाना बना लेंगे? हम इसे आदत बना लेंगे? क्या हम इन्हें पेपर नहीं देंगे? बहुत सारे लोग मॉक टेस्ट नहीं देते हैं, प्रैक्टिस टेस्ट नहीं देते हैं, मेन पेपर से भी डरते हैं। बहुत सारे लोग तो अगला अटेम्प्ट देंगे। अरे भाई पहला अटेम्प्ट दो, दमदार दो, मेहनत करो, लेकिन ये बहाना जो है वो मत बनाओ, ये बहाना जो है वो मत बनाओ। अगली समस्या कि एक जो है वो सबसे बड़ी ऐसा एक आदत क्या कितनी होगी, ज्यादा तो कौन बता दी था ना, चार तीन जो है वो सात हुई है, दो तीन और बता दूं, टाइम तो खराब होने रहे ना, साची साची बात बता रहा, आज मेरे जियो में काम की बात बता रहा हूं, जना यार मजा आवे। एक अगली बात बताऊं, एक जो है वो सबसे बड़ी समस्या है कि विषय को पूर्ण न करना, विषय को पूर्ण न करना, विषय को पूर्ण न करना। पता नहीं किस चीज की जल्दी रहती है। कभी बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखता हूं, ठीक है, बस पहला पॉलिटी पढ़ा, मजा आने लगा पॉलिटी के अंदर, फिर थोड़ा सा पॉलिटी पढ़ा, दूसरे सब्जेक्ट की तरफ भाग गए, थोड़ा सा सब्जेक्ट पढ़ा, फिर अगले सब्जेक्ट की तरफ भाग गए। ठीक है भाई, पैरेलली तीन सब्जेक्ट चलाओ, मेहनत करो, लेकिन एक स्मार्ट अप्रोच ये बोलती है कि सब्जेक्ट को कंप्लीट करो, रिवीजन मोड में लगाओ, शॉर्ट नोट्स बनाओ, उसके एमसीक्यू देखो, उसे घोट दो यार। बहुत सारे लोग जो है वो पॉलिटी के अंदर मूल अधिकार तक पढ़ते हैं, डीपीएसपी पढ़ते हैं, संसद पढ़ लेते हैं, न्यायपालिका से आगे का मामला जो है वो एकदम फुर नहीं, याद ही नहीं है गुरुजी। तो बात मैं तो पॉलिटी मानना ही जो है वो संसद नहीं है। बहुत सारे लोगों से जब हिस्ट्री की बात होती है राजस्थान हिस्ट्री के अंदर, तो उनको सारे राजवंशों का इतिहास पता है, लेकिन उनसे कोई सभ्यता की बात कर ले, कह रहा ना गुरुजी मजा तो लोकगीत में ही आवे, तो मजा है केवल वो ही कौन पढ़नो पढ़नो अपने वो भी है जकम मजो को नहीं आ रहा, लेकिन चैलेंजिंग है। मान लो प्रजामंडल आंदोलन हो गए आपके जो है वो बहुत सारे लोगों से, तो हमें वो सारी चीजें भी कवर करनी पड़ेगी, चाहे इकोनॉमिक सब्जेक्ट हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, विषय को पूर्ण करो। ये बहुत खराब आदत है कि हम सब्जेक्ट को कंप्लीट नहीं करते हैं, उसे रिवीजन मोड में नहीं डालते हैं, हम शॉर्ट नोट्स नहीं बनाते हैं, और उसकी वजह से हम एग्जाम में जाके जो है वो हम एग्जाम में परीक्षा दुश्चिंता, एग्जाम स्ट्रेस, उसके अंदर हम लोग जो है वो आ जाते हैं। तो हमें इस चीज पे भी ध्यान देना पड़ेगा। और उसके बाद में अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो बात अगली जो है वो आप लोगों के लिए क्या है ये भी याद रख लेना, और ये सबसे तकड़ी बात बता रहा हूं, अपने ही सब्जेक्ट में, अपने ही विषय में, अपने ही विषय में मात खा जाना, अपने ही विषय में मात खा जाना, ये तो सबसे बड़ी मतलब हालात खराब हो गए आजकल।
अपने सब्जेक्ट को जनता पढ़ती नहीं है और अपने ही सब्जेक्ट के अंदर मात खा जाती है। साइंस वालों को पूछो तो क्या मेरा साइंस में मजा नहीं आता, आर्ट वाले को पूछो तो वो क्या मेरे को हिस्ट्री में मजा नहीं आता, कॉमर्स वाला बोल रहा है कि मेरे को इकोनॉमी अच्छी नहीं लगती और मुझसे कुछ ही पढ़वा लो, साइंस वाला बोल रहा है कि साइंस को छोड़ के मेरे से पब्लिक एड एथिक्स जो पढ़वाना है वो पढ़वा लो गुरुजी, आरएस के सारे सब्जेक्ट पढ़ दूंगा, बस ये साइंस से पीछा छुड़ाओ। ये कॉमर्स वाला बोल रहा है इकोनॉमिक्स से पीछे छुड़ाओ, आर्ट वाला बोल रहा है भाई जो है वो हमारी तो समस्या ही है। तो आप अपने सब्जेक्ट से, बहुत सारे लोग जो है ना अति आत्मविश्वास में, जो लोग सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं वो अपने ही सब्जेक्ट में मात खा जाते हैं, क्योंकि हम उसे गंभीरता से नहीं लेते हैं। हमें लगता है कि ये तो मेरा ही सब्जेक्ट है, ये तो मेरा पढ़ा हुआ ही है, फिर हम सामान्य चीजों पर भी ध्यान नहीं देते, वहां सरल सरल प्रश्न भी हमारे गलत हो जाते हैं। नहीं तो ये होना चाहिए कि मेरा सब्जेक्ट है, ये तो दमदार तैयार होगा, इसमें कोई कमी नहीं रहने दूंगा, इसमें तो मैं लोगों से जो है भाई कब जद कोई भी टीम है, आज आईपीएल को टाइम चल रहे हैं जहां आरसीबी जो है वो दोस्तों बेंगलोर में तो मैच जीतता ही है, राजस्थान रॉयल्स जयपुर में तो आज सोचा कि अठे तो मैं जीतना ही है, जब वर्ल्ड कप चल रहा है इंडिया मैच हुआ है, इंडिया का वो तो मौको वही है कि अब क्या तो मैच ही आपने बॉम्बे में, सूरत में, आपने जयपुर में, दिल्ली में, तो आप अब क्या तो वर्ल्ड कप जीत ही तो भाई थारो तो सब्जेक्ट है साइंस है, थारो तो सब्जेक्ट है इकोनॉमी, थारो तो सब्जेक्ट है हिस्ट्री, तो एक अंदर तो दूसरा थारो ज्यादा नंबर मत ले आने दो। जना तो 20 लाख मु 1 लाख माशो, 4 लाख मु 1000 माशो, 3-3 लाख आरएस का फॉर्म भरी जाए बिके अंदर जो 1000 माशो। विद्यार्थी जगह भी देख रहे जायज बात कर रहे हो, तो अपने विषय के अंदर जो है वो मात नहीं खानी है। फिर दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो एक दूसरी समस्या, और वो समस्या क्या है, शॉर्ट नोट्स न बनाना है। क्या नहीं बनाना? शॉर्ट नोट्स से न बनाना, शॉर्ट नोट से न बनाना अपने आप में सबसे बड़ी, हम टालते रहते हैं, शॉर्ट नोट्स जो है बना लेंगे गुरुजी बना लेंगे, क्या जल्दी है बाद में बना लेंगे। आपने कितना ही पढ़ा, अगर आपने समेटा नहीं ना तो कोई मतलब नहीं है। रिवीजन और शॉर्ट नोट्स दो ऐसी चीजें हैं जो आपके सिलेक्शन का आधार है, जो आपके सिलेक्शन का जो है वो क्या दोस्तों याद रख लेना, ये आपका आधार है। रिवीजन और शॉर्ट नोट्स आपके सिलेक्शन का आधार है। बहुत सारे लोग पढ़ते हैं, तैयारी करने आते हैं, लेकिन जो लोग रिवीजन नहीं करते, अगर आपा अपना मोबाइल नंबर थे जीवन में पहली बार जब फोन लियो भी बाद में 4 सिम जो है वो थे जो है वो चेंज कर ली होली, ठीक है, नहीं करी तो बढ़िया बात है, लेकिन थाने पिछले मोबाइल नंबर का ही जो है वो नंबर याद को नहीं, कौन नहीं याद, पहले सिम का नंबर याद को नहीं। कई दिन तक अगर आप अपनो एटीएम जो है वो यूज कौन करा तो आप अपने एटीएम का पिन भूल जावा, भूल जावा ने। कई दिन तक अगर थे कोई तारो पुरानो फोन यूज कौन करे हो तो थे जो है वो भूल जाओ ने बिको जो लॉक पैटर्न के हो। कई दिन तक भी होवे कौन कि थे इंस्टा कौन चलाओ, लेकिन कई दिन तक मान लो कि थे इंस्टाग्राम कौन नहीं चलाई तो दोस्तों जो है थे भी को पासवर्ड भूल जाओ ने। तो ये तो तारा सब्जेक्ट है, जका थाने पढ़ाना पड़ रहे हैं, तैयारी तानी थाकी इच्छा कम है तो भी ते पढ़ रहे हो नौकरी तानी, तो पहली तो इच्छा, अभिरुचि, इंटरेस्ट होना चाहिए और दूसरी चीज रिवीजन और शॉर्ट नोट्स। रिवीजन तभी होगा जब शॉर्ट नोट्स आपके पास होंगे, रिवीजन तभी होगा जब शॉर्ट नोट्स आपके पास होंगे, और शॉर्ट नोट्स होंगे ना तो आप धूम मचा दोगे भाई, शॉर्ट नोट्स होंगे तो आप धूम मचा दोगे। तो ये सारी चीजें मैंने आज आपको बताई। अब तरीका बताऊंगा क्या होता है पढ़ने का। तो आप लोग जिस 20 लाख लोग फॉर्म भरते हैं वहां से आप लोग चुनिंदा उन लोगों में आना चाहते हो जहां सफलता चाहिए। आप तैयारी 12वीं के बाद अब स्टार्ट करना चाहते हैं, कॉलेज के साथ करना चाहते हैं, या आपको पढ़ते हुए जो है वो 2-3 साल हो गए, आप अपनी गलतियों को सुधारिए। आप किसी 1-2 सब्जेक्ट से भागिए मत, केवल उन 2-4 सब्जेक्टों में मन लगाइए मत, सब्जेक्ट को पूरा किए बगैर आगे बढ़िए मत, पूरी तैयारी होने का बहाना बनाइए मत, बिना टेस्ट दिए काम चलेगा नहीं। शॉर्ट नोट्स टाइम पे बनाएं, रिवीजन करते नहीं करते, रिवीजन करते रहो। और निरंतरता का जो है वो अभाव है, जो है वो दोस्तों जो है वो निरंतरता का अभाव नहीं होना चाहिए, कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है, कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है अगर आप लोग पढ़ रहे हैं तो। तो मेरा बस यही उद्देश्य था। तो अब अगर आप लोग एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो सबसे पहले तरीका होना चाहिए कि आप लोग सबसे पहले उस एग्जाम का जो है वो सिलेबस देखें। आप सबसे पहले उस एग्जाम का सिलेबस देखें। बहुत सारे विद्यार्थी अब तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं तो उनको बताना चाहता हूं, सिलेबस देखने के बाद में आप उसी एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डाउनलोड कीजिए, पीवाईक्यू डाउनलोड कीजिए। पीवाईक्यू अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जीके से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, मैथ, साइंस, हिंदी, अंग्रेजी से इतने प्रश्न आ रहे हैं, राजस्थान जीके के इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, करंट अफेयर के कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर आप इन चीजों का ध्यान रखेंगे, उसके बाद में दोस्तों आप लोग जो है वो थ्योरी पढ़िए, और थ्योरी पढ़ने के बाद में दोस्तों आप लोग जो है उसके एमसीक्यू कीजिए, और उसके बाद में दोस्तों आप लोग उसके क्या बनाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए, और शॉर्ट नोट्स बनाने के बाद में दोस्तों जो है वो क्या कीजिए, रिवीजन कीजिए, और फिर उसके बाद में टेस्ट दीजिए, उसके बाद में रिवीजन कीजिए, फिर टेस्ट दीजिए, फिर रिवीजन, फिर टेस्ट, फिर रिवीजन, फिर टेस्ट, फिर रिवीजन, फिर टेस्ट, फिर एग्जाम देके नौकरी पक्की। मेहनत करनी तो पड़ेगी भाई, मेहनत तो करनी पड़ेगी, मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो ये आपके लिए जो है महत्वपूर्ण सूचना थी, हमने सारी चीजों पर बात की। अब भी motivation नहीं आया तो एकदम गलत बात है। कहता कहता हमारी मैं थारी जो 30 मिनट ले गया हूं, तो मेरी 30 मिनट हूं, अगर 30 लोग भी मोटिवेट हुए तो बहुत बढ़िया बात है। और ऐसे जो है वो आप लोगों के लिए फ्री क्लासेस BOOSTER ACADEMY पे 3 घंटे जो हम स्टार्ट कर रहे हैं परसों से, उसके साथ साथ दोस्तों आपको पूरे आप एग्जाम जो है वो BOOSTER ACADEMY ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पे हर एग्जाम के पीवाईक्यू आप लोगों को हम अपलोड कर देंगे 1 तारीख तक। बढ़िया जो है वो आप लोग उनको डाउनलोड कर लेना। आप लोगों के लिए 3 घंटे निःशुल्क क्लासें चल रही है, उसके साथ साथ आपको एमसीक्यू मिल जाएंगे, वहां पे सिलेबस जो है वो आपको उपलब्ध करवाया जा रहा है। और उसके साथ साथ जो विद्यार्थी आरएस की तैयारी करना चाहते हैं, राजस्थान में जो ना आरएस की तैयारी करना नहीं आज के टाइम में ट्रेंड बन गए, तो भी ट्रेंड ने जो ना ट्रेंड को रखनो, सही तैयारी करनी है। या कहने में आरएस की तैयारी नहीं कि जयपुर चला भटे चला, कोई जरूरत कौन थे, तो घर बैठा पढ़ो, ऑनलाइन पढ़ो, दिन में आठ नौ घंटा पढ़ो, घर का करना बैठ पढ़ो, बढ़िया जो है घर की रोटी खाओ, मौज करो और सागा सागा पढ़ाई तैयारी रखो। तो थारतन BOOSTER ACADEMY प्रयास बेच ले आ रही है जो को अट्ठाईस तारीख को स्टार्ट है। और दोस्तों बढ़िया तरीकों में एनरोल करके बहुत ही वहनीय लागत में थे पढ़ सको हटे और सारी बेस्ट फैकल्टी और उसके साथ साथ आपके जो सिलेक्टेड लोग आपसे मिलते रहे, जिसमें आठ से दस सिलेक्टेड लोग आपको टाइम टू टाइम गाइड करते रहेंगे। तो धन्यवाद, जय हिंद, राम राम। हम मिलते हैं, डेली हमारी क्लासेस चलती रहेगी, लेकिन ये motivational वीडियो आज आपके लोगों के लिए इसलिए था कि सरकारी नौकरी के लिए जो है अगर आपको चाहिए, मेहनत करनी है, तो दोस्तों आपको इन आदतों को छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो धन्यवाद, जय हिंद, राम राम।